जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी तक, अहमदाबाद से अगरतला तक। बिग ब्लेस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।
ये सब हम देख रहे हैं कि सोयाबीन का फरवरी वायदा तिरसठ सौ नब्बे पर ट्रेड करता नजर आ रहा है, चौंसठ सौ का हाई लगा चुका है, आधे फीसदी की तेजी है। देख रहे हैं कि सोयाबीन का फरवरी वायदा आधे फीसदी की तेजी के साथ ट्रेड करता नजर आ रहा है, ठीक ठाक लेवल देखने को मिल रहे हैं। सोयाबीन में देख रहे हैं कि कभी गिरावट तो कभी मंदी बनती नजर आ रही है, खास करके वायदा बाजारों के अंदर। बात करें यहाँ से अगर अब हाजिर बाजारों की, तो हाजिर में भी सोयाबीन के जो भाव हैं वो लगभग यही देखने को मिल रहे हैं। <coughs> दरअसल विदेशों में सोयाबीन की कीमतों में घटबढ़ देखने को मिल रही है, कभी ज़्यादा कीमत दे, देखने को मिल रही है यूएस सोयाबीन की, तो कभी कम देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में विदेशों की वजह से भारत में ही उठापटक का माहौल बनता नज़र आ रहा है। बात करें अगर साउथ अमेरिका की, यानी कि ब्राज़ील और अर्जेंटीना की, तो ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन की जो फसलें हैं वो सूखे के चलते काफ़ी ख़राब हुई हैं और वहाँ पे ड्राई वेदर कंडीशन ही देखने को मिल रही है, जिसकी वजह से जो ट्रेड बॉडीज़ हैं वहाँ की, उन्होंने ब्राज़ील और सोयाबीन के उत्पादन के अनुमान में कटौती की है। पहले जितना अनुमान था उसके घटाकर कम ही कर दिया है। <coughs> पहले अर्जेंटीना की बात करूं तो अर्जेंटीना में पहले 50 मिलियन टन उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा था, जिसको घटाकर अब लगभग 43 से 45 मिलियन टन कर दिया गया है। इसी तरह से जो ब्राज़ील का उत्पादन अनुमान था पहले जो लगाया था उसमें 10 मिलियन टन की कटौती की गई है। आपको बता दूं कि साल 2020 और साल 2021 में, साल 2020-21 में ब्राज़ील और अर्जेंटीना की पूरे विश्व में सोयाबीन की सप्लाई की जो हिस्सेदारी थी वो आधी थी। तो आप इसी से अनुमान लगाए सकते हैं कि अगर ब्राज़ील और अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन कम रहता है तो उसकी वजह से आगे जाके सोयाबीन की कीमतों पर और सोयाबीन की डिमांड सप्लाई पर कितना इम्पैक्ट पड़ता नज़र आ सकता है, सोयाबीन की आगे जाके डिमांड और सप्लाई में कितना अंतर देखने को मिल सकता है, इसी बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है। वहीं दूसरा हम बात करें अगर अमेरिका की, तो अमेरिका में देख रहे हैं कि जो दिसंबर 2021 में अमेरिका की सोयाबीन की पेराई में काफ़ी रिकॉर्ड तेज़ी देखने को मिली है नवंबर के मुकाबले, और वार्षिक आधार पर भी देखें तो वार्षिक आधार पर भी अमेरिका में सोयाबीन की पेराई में बढ़ोतरी देखने को मिली है। और अमेरिका में ये बढ़ोतरी उस समय देखने को मिली है जब बायोफ्यूल सेक्टर और खाद्य तेल के सेक्टर से सोयाबीन की जो डिमांड है काफ़ी शानदार है, और दूसरा जो सप्लाई कंसर्न है ब्राज़ील और अर्जेंटीना की वजह से पूरे वैश्विक पूरे विश्व में सोयाबीन के बने हुए हैं। अमेरिका में उस दौरान तेज़ी देखने को मिली है सोयाबीन की पेराई में, और जानकारों का यही मानना है कि अमेरिका में सोयाबीन की पेराई में आगे बढ़त ही और देखने को मिल सकती है। आपको बता दें कि सोया oil का जो आउटपुट है और जो कंजप्शन है अमेरिका में वो भी बढ़ी है।
पहले के मुकाबले ईयरली बेसिस पे की भी और मंथली बेसिस पर, दोनों बेसिस पर सोया oil का जो कंजप्शन है, जो आउटपुट है अमेरिका में, वो भी बढ़ता नज़र आ चुका है। और आगे जानकार बता रहे हैं कि ज़्यादा पेराई बढ़ने से सोयाबीन की कीमतों को कुछ सपोर्ट मिलता नज़र आ सकता है। जो ज़्यादा महंगाई, जो ज़्यादा तेज़ देखने को मिली थी, उसकी वजह से अमेरिकी सोयाबीन की कीमतों में हल्की फुल्की कुछ नरमी बनती नज़र आ सकती है। लेकिन वैश्विक आधार पर देखें तो विश्व में सोयाबीन की कीमतों में कुछ बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है, जिसका असर भारत के सोयाबीन की कीमतों पर भी पड़ता नज़र आ सकता है। क्योंकि अगर सप्लाई कम रहती है सोयाबीन की तो जो कीमतें हैं वो ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्योंकि डिमांड ज़्यादा रहेगी और सप्लाई कम, तो डिमांड और सप्लाई में जो गैप बनेगा उसकी वजह से सोयाबीन की कीमतों में आगे और तेज़ी ही देखने को मिलेगी, चाहे भारत हो चाहे विदेश हो, दोनों ही जगह सोयाबीन की कीमतों में आगे तेज़ी देखने को मिल सकती है। मौजूदा समय में वर्तमान में <coughs> मौजूदा समय में वर्तमान में अभी चुनाव आने वा-, आने वाले हैं, जिसकी वजह से जो सरकार है खाद्य तेलों की कीमतों को कम करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रयास करी हुई है और निगाहें रख रही है, जिसकी वजह से भी खाद्य तेलों की कीमतों में गिरावट ही देखने को मिल रही है। ज़्यादातर खाद्य तेलों में गिरावट है, इसकी वजह से सोयाबीन का जो बाज़ार है भारत में भी हल्का सा मंदा देखने को मिल रहा है। लेकिन आने वाले भविष्य में जब विदेशों से ही सोयाबीन की कीमतें तेज़ हो जाएंगी और अन्य खाद्य तेलों की कीमतें तेज़ हो जाएंगी, तब भारत में भी खाद्य तेलों की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोतरी एक बार फिर से देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि रिफाइंड सोया तेल की भी जो कीमतें हैं साल 2022 में बढ़ने की ही उम्मीद है, क्योंकि जो crude oil है, जो कच्चा तेल है, उसकी कीमतें बढ़ती ही जा रही हैं लगातार। 2022 या उसके आने वाले सालों में जानकार कच्चे तेल की कीमतों में तेज़ी का ये अनुमान बता रहे हैं और कह रहे हैं कि कच्चा तेल 100 डॉलर के भी पार जा सकता है। और कच्चा तेल महंगा होने की वजह से इन्फ्लेशन रेट यानी महंगाई दर में भी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। लगभग सभी चीज़ें महंगी होती नज़र आ रही हैं, क्योंकि खाद्य वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाने में ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है जो कि कच्चे तेल से बनता है। और अगर कच्चा तेल महंगा होता रहेगा और कच्चे तेल की कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिलती रहेगी तो आगे जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से जो एडिबल ऑयल्स हैं या जितने भी खाद्य वस्तुएं हैं, खाद्य उत्पाद हैं, उनकी कीमतों में बढ़ोतरी देखने को मिलती रहेगी। उसी के असर सोयाबीन की कीमतों पर भी आगे भविष्य में देखने को मिलता रहेगा। तो आगे सोयाबीन में हम देखेंगे कि साल 2022 में काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिलती रहेगी। आपको बता दें, हमारे जो एक्सपर्ट हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा, उनके मुताबिक साल 2022 में सोयाबीन, पूरे साल की बात कर रहा हूं मैं, ये अमित सजेजा के मुताबिक पूरे साल 2022 में सोयाबीन 10,000 तक के भी लेवल्स दिखाती नज़र आ सकती है। तो ओवरऑल रुझान सोयाबीन में तेजी वाला ही रहने वाला है। अभी हाल फिलहाल में थोड़ी बहुत गड़बड़ देखने को मिल सकते हैं। शुरुआती दौर में 2022 में सोयाबीन की कीमतों में हल्की फुल्की करेक्शन बनती नज़र आ सकती है, गिरावट देखने को मिल सकती है, बाजार थोड़ा मंदा रह सकता है। इनफैक्ट यहाँ से बाजार नीचे भी जा सकता है साढ़े चार हज़ार से पाँच हज़ार तक, लेकिन 2022 के अंत तक सोयाबीन में काफ़ी शानदार तेजी भी बनती नज़र ज़रूर आएगी। जानकारों के अनुसार किसानों को जो भाव मिलने की उम्मीद थी 2021 में, साल 2022 में किसानों को सोयाबीन के वो दाम मिलते नज़र आ सकते हैं।
देश के हर छोटे बड़े दुकानदार, स्टोर मालिक को बिग ब्लेस देता है खुशियों के वो पल जिनका हक है आपको। बिग ब्लेस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान।